हेलो फ्रेंड्स, मैं कुलजीत आज फिर आपका आपके चैनल exampur में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमारी क्लास है करंट अफेयर मिसाइल, जो हम रोज करते हैं क्वेश्चन फॉर्मेट में। तो आज है 22 नवंबर 2018 और हमने पहली तीन क्लासेस कर ली हैं। और अब मैं आप इसी सेशन की शुरुआत करना चाहूंगा एक मोटिवेशन छोटी सी स्पीच से। देखिए, चाणक्य के साथ जो चंद्रगुप्त था, वो चंद्रगुप्त जब भी निराश होता था, वो बहुत बड़ा अभियान लेकर चले थे, पूरे देश को एक अखंड भारत में बदलना था। तो उन्होंने उस वक्त परिस्थितियां भी बहुत कठिन थी, तो उन्होंने जब भी चंद्रगुप्त को मोटिवेट करना होता था, वो एक ही चीज कहते थे, भाग मत कर प्रयास, कर प्रयास भाग मत, भाग मत कर प्रयास, कर प्रयास भाग मत। और यही चीज हमें करनी है, हमें अपने प्रयासों से भागना नहीं है, अपने आप को मोटिवेट करना है, इसी तरह से बोलकर करना है जब भी निराशा फील कर रहे हो, भाग मत कर प्रयास, कर प्रयास भाग मत। तो इसी से मैं अपनी पहली क्लास को, इस क्लास को शुरू करता हूं। तो दोस्तों, आपके सामने है क्वेश्चन ऑफ द डे जो आपको कल दिया था। तो ये क्या कहते हैं, tropic of cancer, tropic of cancer. देखिए, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वैसे हमने बताया था कि आठ प्रांतों में निकल, प्रांतों में से निकलता है। यह बहुत ही पुराना क्वेश्चन हो चुका है। तो सिटीज, कौन की सिटीज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नजदीक पड़ती हैं? तो देखिए, इन तीनों में से कौन सी पड़ती हैं? ये तीनों ही पड़ती हैं दोस्तों, तीनों की तीनों, ऑल ऑफ अबव। लेकिन इसके साथ एक गांधीनगर है, गांधीनगर यह भी एक सिटी है, यह भी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नजदीक पड़ती है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की शुरुआत पे। तो दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, वो है ये, which country signed a deal. कौन सी कंट्री ने इंडिया के साथ 500 मिलियन डॉलर की डील साइन की है, जिसमें वो स्टेल्थ फ्रिगेट्स को हिंदुस्तान में निर्माण करेगा, बनाएगा और टेक्नोलॉजी लेके आएगा उस देश से, और यहां पे आके वो इसका निर्माण करेगा। और देखिए, उसके लिए कौन सी कंपनी को चुना गया है? उसके लिए चुना गया है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड को, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड को। और इसके साथ जो रशिया की कंपनी ने, देखिए रशिया है, रशिया, रशिया से ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। और इसके साथ जो रशिया की कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो कौन सी है? Rosoboron export of Russia, ठीक है। इन दोनों का आपस में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और गोवा शिपयार्ड यहाँ पे दो स्टेल्थ फ्रिगेट्स को बनाएगी, दो स्टेल्थ फ्रिगेट्स को यहाँ पे इंडिया में बनाएगी और इससे इंडिया को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होगा। देखिए, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का फायदा क्या होता है? देखिए, यहाँ पे टेक्नोलॉजी होगी, यहाँ पे आके चीजें बनेगी, हमारे वर्कर्स को एक्सपीरियंस मिलेगा, हमारी कंपनीज को एक्सपीरियंस मिलेगा, ठीक है। हमारे यहाँ पे जंगी पनडुब्बियां या फिर शिपें बननी शुरू होंगी, तो इससे हमारा ही फायदा होगा, ठीक है। कहीं ना कहीं हमारा इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है डिफेंस चीज़ों का, डिफेंस के मटेरियल्स का। और देखिए, जहाँ पे देखा गया है, काफ़ी सालों से मैंने नोटिस किया है कि जो नेवी का ज़्यादातर शिपें होती हैं, पनडुब्बियाँ होती हैं, ये इंडिया रशिया से ही खरीदना पसंद करता है। और रशिया तो वैसे ही इंडिया का बहुत बड़ा, बहुत पुराना स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। इसीलिए रशिया ने अमेरिका को दुत्कार कर, जब भी अमेरिका ने सैंक्शन लगाने की बात की कि हम सैंक्शन लगाते हैं, फिर भी इंडिया ने एस फोर हंड्रेड को रशिया से खरीदा, ठीक है, उसकी डील साइन कर ली। चलो फ्रेंड्स, ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। <clears throat> तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, under which ministry institution innovation council programme launched. देखो सबसे पहले institution council innovation council programme क्या है। <clears throat> देखिए जो हमारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट होते हैं जहाँ पे हम डिग्रीज करते हैं, वहाँ पे बच्चे बीटेक करते हैं, आईआईटीज होती हैं, ठीक है, या फिर दूसरे छोटे कॉलेज से कोई भी कॉलेज लगा लिया जहाँ पे बीटेक करते हैं, चाहे मैकेनिकल इंजीनियरिंग, उसके बाद बीएससी वगैरह होती है, बायोलॉजी की, फिजिक्स की, ऐसी सब। वो कहते हैं कि ऐसे जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट है वहाँ पे एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए, उनको फैसिलिटीज भी प्रोवाइड की जाए सेपरेट, जिसमें वो इनोवेशंस कर सकें, चीज़ों को, नई चीज़ों को ईजाद कर सकें, जिससे क्या होगा, हमारे देश का विकास होगा। देखिए हमारे देश में बहुत ही कम कॉलेजेस में ऐसी फैसिलिटीज अवेलेबल है। तो अगर वो कहते हैं कि जमीनी स्तर पर हर कॉलेज को मिलनी चाहिए, अब ये थोड़ा ना कि जो बच्चा आईआईटी में पढ़ता है सिर्फ वही इनोवेट कर सकता है। हो सकता है कि किसी और जगह पर बैठा बच्चा, एक आम बच्चा इनोवेट कर ले। कई जगह पर देखने में आया कुछ बच्चे पढ़े लिखे नहीं होते पर अपना दिमाग लगाकर फिर भी वही बड़ी बड़ी चीज़ों को इनोवेट कर लेते हैं। एक बच्चे ने रिमोट कंट्रोल से चलने वाला ट्रैक्टर बना दिया, मतलब ट्रैक्टर है उसको रिमोट कंट्रोल से चलने के लिए सेटअप कर दिया। तो ऐसे इनोवेशंस को <clears throat> इनकरेज करने के लिए, फैसिलिटेट करने के लिए और इनके एनवायरनमेंट को बढ़ाने के लिए, इसको कल्चर क्रिएट करने के लिए, एक तरह से सीधा समझ लो किसका, इनोवेशंस का ये प्रोग्राम लाया गया है। और ये किसके द्वारा लाया गया है, ministry of human resource development. और ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है फ्रेंड्स, हमारे टाइम पे, मेरे टाइम पे तो नहीं आया, काश ये आता। चलो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है world children day celebrated by UNICEF. UNICEF द्वारा कब सेलिब्रेट किया जाता है? देखिए यूनिसेफ यूनाइटेड नेशन की ही एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये बच्चों के वेलफेयर में काम करती है, बच्चों के वेलफेयर में काम करती है, बच्चों का डेवलपमेंट या फिर बच्चों का कुछ भी करना हो उसमें ये बहुत बड़ा भाग रोल प्ले करती है। और ये वर्ल्ड चिल्ड्रन डे कब मनाया जाता है? 20 नवंबर को मनाया जाता है, ये 20 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत से प्रोग्राम चलते हैं बहुत सी कंट्रीज में, जैसे अंडर डेवलप्ड या फिर डेवलपिंग कंट्रीज में इनके प्रोग्राम चलते हैं यूनिसेफ के, जिसमें ये अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजते हैं, जैसे कि प्रियंका चोपड़ा या फिर बहुत सी एमा वॉटसन जैसी हॉलीवुड की एक्ट्रेसेस या हमारे सचिन तेंदुलकर जैसे प्लेयर इनमें भाग लेके अपना रोल प्ले करते हैं, लोगों को एनकरेज करते हैं नई नई चीजें करने के लिए। चलो फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं। In which state Satkosia tiger reserve belongs locate? Satkosia tiger reserve मेरे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हाल ही में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने कन्ना टाइगर रिजर्व से, किससे? कन्ना टाइगर रिजर्व से क्या किया, शेरों को, टाइगर्स को रीलोकेट किया। क्या किया? रीलोकेट किया सतकोसिया में, ठीक है, सतकोसिया में इसको किया तो वहाँ पे जाके ना उनमें से टाइगर मर गया एक। जो टाइगर मर गया तो थोड़ा इशू क्रिएट हो गया। इन्होंने ये प्रोजेक्ट चलाया पूरा का पूरा, और इंडिया लेवल पे ये एक पहला इतना बड़ा प्रोजेक्ट था जहाँ से एक स्टेट से उठाकर, ये एमपी में है कन्हा टाइगर रिजर्व, एक स्टेट से उठाकर दूसरे स्टेट में टाइगर को लोकेट कर दिया जाए, और ये किया। उसके बाद टाइगर का मर जाना बहुत बड़ी बात है, वैसे ही टाइगर को बचाने के लिए इतने बड़े अभियान चल रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसको फिर इशू चला तो उन्होंने कहा नहीं हम अपना प्रोग्राम जारी रखेंगे, हम और टाइगर्स को भी रीलोकेट करेंगे, ट्रांसलोकेट करेंगे दूसरे स्टेट्स में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये है हमारा, इसका आंसर है B, Orissa. Satkosia tiger reserve किस में है? उड़ीसा में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Term H one N one seen in news related to H one N one. दोस्तों H one N one term news में है और वो किससे रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है? देखिए जरा, चार ऑप्शंस है, influenza, swine flu, bird flu, all of above. नहीं, एच वन एन वन है स्वाइन फ्लू से रिलेटेड। किससे है? स्वाइन फ्लू से रिलेटेड। जब भी ऐसी कोई टर्म आपको एग्जाम में दिखे या न्यूज़पेपर में दिखे और उसी वक्त उसको देखो कि उसके साथ जो बीमारी लिखी गई है वो कौन सी है, क्योंकि ये चीजें पूछी जा सकती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। From which country Asia Bibi belongs? Asia Bibi कौन है? देखिए पाकिस्तान में एशिया बीबी जी हैं, इनके ऊपर केस चला, चार्जेस लगे किसके? ब्लास्फेमी के। ब्लास्फेमी के। ब्लास्फेमी क्या होती है? इष्ट निंदा, इष्ट निंदा। इन पे चार्ज लगा कि इन्होंने वहाँ पे मोहम्मद की या कुरान की निंदा की है, इन पे ये चार्ज लगा। पर उस पे बहुत बड़ा मुद्दा चल रहा है, जैसे कि उनके जो लॉयर हैं वो भी, जिन्होंने इनका केस संभाला, वो भी देश छोड़ के भाग गए हैं दूसरे देश में। और वहाँ पे ये बात चल रही है कि अगर कोई, अगर इस लॉयर को धमकियाँ देनी बंद ना की गई और देश में वापस ना लाया गया जो इनका लॉयर था एशिया बीबी का, तो हो सकता है कि आगे जाने वाले टाइम में ब्लास्फेमी जैसे, इष्ट निंदा जैसे चार केसेस में कोई भी लॉयर अपना हाथ ना डाले, ठीक है। तो ये एशिया बीबी जी को अभी भी इक्वी बहुत बड़ा इशू चल रहा है। ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? पाकिस्तान से। पाकिस्तान में ये इशू उठा था, ठीक है। चलो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये आ सकता है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा। Who is the director general of energy and resource institute? Director general of energy and resource institute Ajay Mathur. देखिए बातें चल रही हैं कि जो दिल्ली जैसे शहर है या फिर बड़े शहर है, वहाँ पे पोल्यूशन आजकल एक बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है, बहुत बड़ा विवाद का मसला बनता जा रहा है। उन्होंने कहा कि आने वाले टाइम में जैसे एम्प्लॉयमेंट या फिर नौकरियाँ देना या सफाई या फिर अच्छी व्यवस्था या ऐसी या फिर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना, ये चीज़ें तो पॉलिटिकल मैटर हुए हैं, लेकिन आने वाले टाइम में पोल्यूशन फ्री स्टेट या फिर पोल्यूशन पोल्यूशन फ्री सिटी बनाने का भी एक पॉलिटिक्स का मुद्दा आने वाले टाइम में बन सकता है, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्योंकि आजकल पोल्यूशन बहुत हो गया ना, दिल्ली जैसे में तो बहुत ज़्यादा घुटन होती है आर्टिफिशियल रेन की। अब हमने कल बात की थी, वो कल या परसों के सेशन में बात की थी, तो वो भी अब करवाने की जरूरत पड़ गई इंडिया में। चलो, what is the width of Malacca Strait? देखिए मलक्का स्ट्रेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेट। कैसे है? इंडियन ओशन से हम जब निकलते हैं, ये इंडियन ओशन से निकलते हैं, तो यहाँ पे होते हुए जब हम इंडोनेशिया और सिंगापुर के बीच से होते हुए जब हम साउथ चाइना सी को जाते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा समुद्र का एरिया आता है, उसको हम क्या कहते हैं, मलक्का स्ट्रेट, ठीक है। ये मलक्का स्ट्रेट पे ना चाइना को ज़्यादा ही अपना दमखम दिखा रहा है और कह रहा है कि इसकी पेट्रोलिंग तो मैं ही करूंगा। पेट्रोलिंग का खतरा क्या होता है, वहां की आर्मीज, चाइना की नेवी अगर यहाँ पे पेट्रोलिंग करेंगी तो वो कहेंगी, किसी भी शिप को कहेंगी अगर अमेरिका की निकल रही है, हिंदुस्तान की निकल रही है, कि रुक जा बेटा रुक जा, हम ध्यान देते हैं, तू कौन है, अपने दफ्तर दिखा, अपने कागज दिखा। तो ये सब दिक्कतें होती हैं। तो इसलिए अब इंडिया भी इसमें उतर रहा है और सिंगापुर ने इंडिया का साथ दिया कि हाँ वो भी चाहे तो यहाँ पे अपनी क्या गश्त कर सकता है। तो मलक्का स्ट्रेट की विड्थ कितनी है दोस्तों, उसकी चौड़ाई इन दोनों के बीच में, जैसे ये मलक्का स्ट्रेट है, दो लैंड के बीच में ये पानी का एरिया है, इसकी विड्थ कितनी है, अबाउट 40 किलोमीटर, 40 किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी है, ये क्वेश्चन अब इसकी लंबाई कितनी है, ये क्वेश्चन का आंसर अब आपको देना है, और इसकी डेप्थ कितनी है, ये क्वेश्चन का आंसर भी अब आपको देना है, ठीक है। और इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन, इसके आसपास के कौन कौन से देश हैं, एक दो तो मैंने बोल दिए, बाकी का नाम भी आपने देखना है फ्रेंड्स, ओके। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। In which state Dongaria Kondh tribe situated? Dongaria Kondh tribe, देखिए ये न्यूज में क्यों है डोंगारिया कोंड ट्राइब? देखिए जनजातियां न्यूज में, जनजातियां तो वैसे भी हमारे शेड्यूल्स में उनको स्पेशल रिजर्वेशन आरक्षण मिल रखा है। देखिए इन पर एट्रोसिटीज हो रही हैं, अत्याचार हो रहा है। ये इस गोंड ट्राइब के लीडर्स का या एमनेस्टी इंडिया जो इनका साथ देती है उनका कहना है, ठीक है। ये वो कह रहे हैं कि इनके ऊपर अत्याचार आ रहा है किस नाम पे, सीपीआई माओइस्ट जो हमारे उनके साथ जुड़ने के नाम पे वहां की पुलिस कर रही है, उस जिस भी स्टेट में, जिस स्टेट में है, ठीक है। और वहां की गवर्नमेंट को एमनेस्टी इंडिया ने कहा है कि आप थोड़ा आगे आइए और इनके ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं उनके ऊपर ध्यान दीजिए। तो ये कौन है, उड़ीसा में है ये, हम ये डोंगरिया ट्राइब किस में है, उड़ीसा में है। और ये कोंड ट्राइब है जो एथनिक ग्रुप है उनसे मिलते हैं, ठीक है, उनके अंदर आते हैं ये। ओके फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फ्रेंड्स हमारा सेशन पूरा हो चुका है नौ क्वेश्चंस का। हमने नौ क्वेश्चंस अलग प्रकार के आपको लाके देने की कोशिश की। तो क्वेश्चन ऑफ द डे आपको दिया जाता है जिसपे आपको खुद रिसर्च करनी है। वर्ल्ड एंटीबायोटिक अवेयरनेस वीक, देखिए अब ये आपको बताना है कि ये कब से कब हुआ।
जो अभी हुआ है, ठीक है। अब जो ये एंटीबायोटिक वीक है, सबसे पहले तो आपके एक पर एक और क्वेश्चन आता है कि एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस क्या है, क्या है ये? अवेयरनेस फैलाना है किसके लिए? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के मामले में ये अवेयरनेस फैलाने के लिए किया गया है, ठीक है। अब आपको देखना है कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का इशू क्या चल रहा है और एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक अवेयरनेस वीक कब मनाया गया, ठीक है। चलो हम इसी के साथ कंप्लीट करते हैं और मैं आपका exampur में आने के लिए thanks करता हूं। Okay friends, bye.